नमश्कार में उप्रिया धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है चोले जानते हैं देश प्रदेश अब तक की प्रमु खबरों को केंद्रिय स्वास्तमंतर अलिद्वारा ज्वारी आकड़ों के मताबिक भारत में पिछले 24 गंटे में 2,55,884 ने मामलें दर्श किये गए हैं ये आकड़ा एक दिन पहले 50,190 कम है यह लगातार पांच वा दिन है जब केस घटे हैं 24 गंटे में 614 मरीजों की जान भी गई है और 2,66,753 मरीज ठीक होकर घर वापस लोटे हैं अभी देश में 22,36,842 अक्टिव केस है घरेलु शेहर बाजार में सोमवार को करीब दो महीने में किसी एक दिन में सबसे बड़ी गिरावत आई है वेश्ट विक स्तर पर कमजोर रुक के बीच घरेलु बाजार में चोतारफा बिकवाली में BSE Sensex 1546 अंक का गोता लगा कर 58,000 अंक से नीचे आ गया कल का दिन ग्लोबल बाजारों के लिए भी बेहत खराब साबित हुआ है और अमेरीकी बाजार भी धढाम से गिरे नौर्वे में तालिबान प्रतिनिधी मंडल और अंतराश्री समुदाय के सदस्यों की बीच वर रही बादचीत के B.C.O. असलों में विरोध प्रदर्शिन चुरू हो गया है इस इक्रब में नौर्वे में स्थित अफगानों ने राजधानी असलों की यात्रा पर आये त तालिबान प्रतिनिधी मंडल के खिलाफ रविवार को विदेश मंत्राले के कारियाले की वहर विरोध प्रदर्शिन किया इस दौरान दर्जुनों पुरुशों और महिलाओं ने अफगान जंडे और तक्तियां उठा रखी थी जिन पर लिखा था फ्री आलिया अजीज औ और तालिबान को मत मान्यता दो उनके हाथ खून से रंगे है। गोल्ड मेडल जीतने वाले जावलिन थ्रोर्ड नीरत चोप्रा को गंतंतर दिवस के मौके पर बड़ा सम्मान मिलेगा नीरत चोप्रा को परम विशिष्ट से वामंड से नवाजा जाएगा बता दे कि नीरत चोप्रा आर्मी में सुबधार है और टोक्यो अलंपिक में गोल् शानी ने इमरान सरकार को रवया बदलने के लिए आगाह किया है असल में कोई भी आवाम हो एक सीमा तक ही सत्ता के कुरिस्त इरादों को बरदाश करती है आपको याद होगा कि जो पाकिस्तान सरकार ने करतारपुर साहिब गुरु द्वारा कॉरिडर खोलने की पहल की थी तो विदेश मंत्री श्राह महमूद कुरेशी ने इसे इमरान की पार्टी के एक जोसे में प्रधान मंत्री की गुगली बताया था उतरप्रदेश चुनाव को लेकर बिहार में भी जोर शोर से तयार या जारी है सभी राजट्रैतिक दलों ने उतरप्रदेश में अपने उमिद्वारों को उतारने का एलान कर दिया है वहीं आज जन्ता दल्दी उनाइटिड ने आगामे उतरप्रदेश चुनाव के लिए 20 उमिद्वारों की पहली सूची जारी कर दी है पुर्फ केंद्रे मंत्री और कॉंग्रेस के बरिशनेता आरपी एन सिंग मंगलवार को भाती जिता पार्टी में श्रामिल हो गया कॉंग्रेस पार्टी मुख्याले से आरपी एन सिंग ने की नेमप्ले ठटा दी गई है आज ही कॉंग्रिस से इस्तिफादे निवाले सिंग ने कहा है कि भाजपा में श्रामिल होना उनके लिए एक नई श्विर बात है पुर्फ केंद्रे मंत्री आरपी अन सिंग के कॉंग्रिस शोड़ने पर भाजपा में श्रामिल होने के तुरन बाद प्रियांका गांधी वादरा ने कड़ी प्रतिक्रिया जाहिर की है कॉंग्रिस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत नेवंगलवार को समभाधाताओं से कहा कि कांग्रिस पार्टी जो लड़ाइ लड़ रही है वो केवल बहादुरी से लड़ी जा सकती है इसके अलावा प्रियांका गांधी वार्णा ने भी कडी प्रतिक्रिया दी है गंतत्र दिवस समारों के लिए भारतिय वायूसेना की तैयारी जोरो पर है समारों में भारतिय वायूसेना भवय फ्लाइपास्ट में सबसे अधिक संख्या में विमानों का प्रडशन करेगी वायूसेना और इंस्ट्रग्राम पर तीन वीडियो शेर किये हैं जिसमें दिखाये गया है कि कैसे उनके पाइलट और अनियस सदस्य नई दिल्ली में होने जा रहे हैं, इस बड़े आयोजिन के लिए तयार है. बिग बॉस के घर से बाहर निकले अभीजीत ने ABP मराठी से बात करते वे एक कहा है कि बिग बॉस के घर में मुझे डॉमिनेट किया गया, मुझे पर हावी होने की कोशिश की गई, सल्मान ने मेरे साथ जुस तरह का व्यभार किया वो शोभा नहीं देता. सल्मान ने अब तक 14 सीजन चलाए हैं लेकिन 15 सीजन मेरा था, यहां वो मुझे से कव रहे गया. उन्होंने मेरे साथ जुस तरीकी की भाशा का इस्तमाल किया, वैसे आज चुछ तक किसे ने बात नहीं की. अब तक बाग पिंज्रे में था, इसलिए वो श्रिकारी बन रहा हैं, पदों की लियावे दिन करने के अंतिम तारिक 27 जनवरी 2022 है, यह भरती अभियान 15 पदों को भरेगा, उमिद्वारों को पर योजनाव स्टेश्टों पर NTPC के अस्पतालों में तैनाध किया जाएगा. आरार बीद्वाला, आयोजित NTPC, CBT1 की परिक्षा का परिणाम जारी होने के बाद से अभियर्थियों में आकरोश है, रिजल्ट में धानली का रूप लगाखर चातर प्रदर्शन कर रहे हैं, सोंबार को अभियर्थियों ने पटना के राजवेंद्र नगर टर्मिनल पर उगर प्रदर्शन किया, इस वज़ो से कई ट्रेनों की रूट में परिवर्तन करना पड़ा, वहीं तीन सुपरफास ट्रेनों को रद भी करना पड़ा, हाला कि प्रदर्शन का रियर्थियों को पुलीस की लाठियां खानी पड़ी, इसके बावजुद वो अपनी मांग प खासियत यही है कि आप बहुत छोटा निवेशकर लाखों रुपे का फंड बना सकते हैं, दरसल आपको हर महीने 6,000 रुपे जमा कर 28 लाख रुपे फंड बना सकते हैं मुंबई में 18 घंटों तक पानी की सप्लाई को रोका जाएगा, बीमसी ने हाल ही में जारी एक स्टेटमेंट में कहा है कि 27 जनवरी को मुंबई में पानी की सप्लाई को अवरुध किया जाएगा, साथ ही बीमसी ने कहा है कि स्वा प्लतेशुद पानी में कठोती होगी, ब भारत तिबत सीबा पुलीस के कर्वियों को 18 पदक प्रदान किये हैं, इन में से 3 को वीरता के लिए पुलीस पदक, विशिश सेवा के लिए 3 रास्ट पती पुलीस पदक और सराहनिय सेवा के लिए 12 पुलीस पदक दिये गये। किसानों की गैर क्रिशी आय बढ़ाने के लिए पशिधन विकास, डेरी, पुलिट्री, मतस्य पालन और बागवानी जैसे छेत्रों को प्रोट साहन दिया जाएगा। करनाटर के कॉलिच में हिजाब पहने को लेकर उमजा विवाद अभी शांत नहीं हुआ है कि एक सरकारी स्कूल में नमाज पढ़ने का मामला गर्मा गया है। घटना एक सपता पहले की बताई जा रही है। मामले में जुला प्रसाशुन ने इन दावों की जाच के आदेश जारी किये हैं इस घटना को लेकर स्कूल प्रबंधन को मिली भगत थी। कि आरोप है कि कोलार में स्कूल प्रबंधन ने स्कूली स्चात्रों को कक्षा में नमाज पढ़ने के अनुमती दी थी। क्योंकि Amazon के साथ चुल रहे मुकदमे के कारण कमपनी संपत्ती नहीं बेच सकी है। देश की सबसे बड़ी अदालत ने आज इसको लेकर केंदर सरकार चुनाव आयोग को नोटिस जारी क्या है चार हफते में जवाब मांगा है। चुनाव से पहले बोटरों को लुभाने के लिए मुफ्त उपहार बाटने और ग्यार वाजब वादे करने वाली पार्टियों की मानेता रद करने की अश्विनी उपाधियाई की बांक पर सुप्रिम कोर्ट ने सुनवाई हुई है। हौकी इंडिया ने इस साथ बड़ इंटरनाशनल टूर्णामेंट के लिए पुरुष टीम के 33 सदस्ये कोर्स समू की घोशना कर दी है जिसमें कुछ नए चेहरे को शामल किया गया इन खिलारियों को 69 खिलारियों में चुना गया है जो तीन सब्ता से भारतिये खेल जोतिरा दिति सिंधिया, जुतिन प्रसाद और सचुन पाइलिट आदिश शामल थे अस्पतालों में भरती हुए कोरोना मरीजों की मौत के बामले में चुन्ता जुनक रिपोर्ट सामने आई है रिपोर्ट दिसमबर के आखरी सब्ता से लेकर जनवरी के पहले सब्ता तक क मौतों के मामले में उनकी जीनोम सिक्वेंसिंग से जुड़ी है इस रिपोर्ट के मताबिक इस दारान जिन लोगों ने कोरोना से जानगवाई है वो सभी ओमिक्रोन वेरियंस ये संक्रुमित थे ये इसलिए भी चिंता जुनक है क्योंकि ओमिक्रोन को ज्यादा घा तक नह उन्हों ने कहा कि अखिलेश यादव ने अपने बाप को पठखनी दी वो किसी को भी पठखनी दे सकते हैं लेकिन इस बार उतर प्रदेश के चुनाव में यूपी की जंता अखिलेश यादव को पठखनी देगी देश में कोरोना वाइरस महामारी की स्थिती को लेकर केंद्रे स्वास्तमंत्री बंसुख मंडाविया ने मंगलवार को सभी राज्यों और केंद्र साफशुद प्रदेशों के साथ बैठे कि इस दौरान मंडाविया ने उन्हें सलाहदी की कोबिट जाच और टीका करन का देटा समय से भेजे उन्हों ने ये भी कहा है कि उन राज्यों में कोरोना जाच की संख्या बढ़ाने पर धियान देना चाहिए जहां हाल के दुनों में इसमें कमी देखी गई है भारत ने इस बात पर चुंता जुदा ही है कि संख्या परिभाचा पर अभी तक सहमत नहीं हुआ है और ना ही इस वेश्विक संकट से निपटने और आतंकवादी नेटवर्क को खत्म करने के लिए कोई सम्दमिक नीजी तयार की है भारत ने कहा है कि संख्या आतंकवाद के खिलाफ एक द्यापक संधी करने की प्रोक्रिया को टालते जारे और असफल सावित हुए है मंगलवार को केरल हाई कोट ने एकलपीट के आदेश को चुनाती देने वाली एक अपील को खारश कर दिया है आप में से जी नियूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है नहीं नहीं देने वाद